आज की ये कहानी है एम के स्टालिन की और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए। ये आप देखेंगे एम के स्टालिन का बेटा है, इनका परिवार है और वर्तमान में एम के स्टालिन तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं। कहाँ के? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं। तो आज की इस वीडियो क्लास में हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, लेकिन इससे पहले आप लोग एक बार तमिलनाडु चलिए और तमिलनाडु को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखिए तमिलनाडु है, चेन्नई इसकी राजधानी है। इसकी सीमा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल से लगती है, तीन राज्यों से लगती है। विधानसभा में 234 सीटें हैं, विधानसभा में कितनी? 234 सीटें हैं। राज्यसभा में 18 सीटें हैं, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं। एक लाख तीस हजार अंठावन वर्ग किलोमीटर में आपका तमिलनाडु फैला हुआ है। एम के स्टालिन की अगर हम लोग जन्म की बात करें तो 1 मार्च उन्नीस सौ तिरपन को तमिलनाडु के मद्रास जिले में, अब जो चेन्नई में पड़ता है ना, चेन्नई के नाम से जानते हैं, वहीं इनका जन्म हुआ था। एम के स्टालिन का पूरा नाम मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन है। माता पिता ने उनका नाम रूस के एक बड़े क्रांतिकारी जोसेफ स्टालिन से प्रभावित होकर रखा था। जोसेफ स्टालिन की मृत्यु एम के स्टालिन के जन्म के चार दिन बाद ही हो गई थी। उनके पिता का नाम एम करुणानिधि और उनके पिता एम करुणानिधि तमिलनाडु के दिग्गज नेता और तमिलनाडु के पाँच बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। यानी कि आप देखिए इनका परिवार पहले से ही राजनीति में जुड़ा रहा है। उनकी माता का नाम श्रीमती दयालु अम्बल था। और आप देखेंगे कि एम के स्टालिन की शादी 20 अक्टूबर 1975 को होती है। उनकी पत्नी का नाम दुर्गा है। उनके दो संतान हैं, बेटे का नाम udhayanidhi stalin और बेटी का नाम सेंथमरई स्टालिन है। बेटा udhayanidhi stalin फिल्म निर्माता और अभिनेता और नेता भी है, पॉलिटिशियन भी है। उनके भाई का नाम एम के आलमगिरी है, जो एक नेता है, जबकि उनका एक सौतेला भाई भी है जिसका नाम एम के मुथु है और एम के मुथु भी नेता है, मगर वह नेता होने के साथ साथ अभिनेता और गायक भी हैं। उनका दूसरा सौतेला भाई के नाम है एम के तमिल रसू, जो एक फिल्म निर्माता है। उनकी दो बहनें हैं, सेवी और कनीमोझी। कनीमोझी तमिलनाडु की नेता भी है। तो ये इनका पारिवारिक बैकग्राउंड हो गया। अगर हम लोग एम के स्टालिन की शिक्षा की बात करें तो एम के स्टालिन की शिक्षा क्रिश्चियन हायर सेकेंडरी स्कूल से हुई है। उसके बाद 1973 में उन्होंने आगे की पढ़ाई चेन्नई विश्वविद्यालय के चेन्नई नेशनल कॉलेज से पूरी की है। यहाँ से उन्होंने पॉलिटिकल साइंस में बीएससी किया है और बताया जाता है कि 2009 में उन्हें अन्ना अन्ना विश्वविद्यालय द्वारा मानद डॉक्टरेट से भी सम्मानित किया गया है। किसे? एम के स्टालिन को। अगर हम लोग एम के स्टालिन की राजनीतिक यात्रा देखें तो उन्नीस सौ सड़सठ में 14 साल की उम्र में उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में इन्होंने प्रचार किया। 1973 में डीएमके की जनरल सेक्रेटरी जनरल कमेटी में चुने गए डीएमके की। और उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में थाउजेंड लाइट्स निर्वाचन क्षेत्र से एक प्रतियोगी के रूप में चुनाव लड़ा और ए आई ए डी एम के के कृष्णा स्वामी से हार गए थे। और देखिए, अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं का द्वारा होती है। अगर आपका, आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे, ठीक है। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। उन्नीस सौ नवासी में तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में पुनः थाउजेंड लाइट्स निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा और जीत भी दर्ज की थी। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में पुनः थाउजेंड लाइट्स निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा और ए आई ए डी एम के के प्रतियोगी के ए कृष्णास्वामी से पुनः हार जाते हैं। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में थाउजेंड लाइट्स निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा और जीत दर्ज करती है, फिर इन्हें जीत मिलती है। उन्नीस सौ छियानवे से 2000 सन 2002 तक चेन्नई के सैंतीसवें मेयर के रूप में काम किया है इन्होंने। और आप देखें कि एम के स्टालिन चेन्नई के मेयर के रूप में रहे हैं और 2009 से 2011 तक तमिलनाडु के पहले उप मुख्यमंत्री के रूप में काम किया इन्होंने। 2011 के तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में कोलाथुर निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा और जीत भी दर्ज की थी। 2016 में तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में पुनः कोलाथुर निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की थी इन्होंने। और फिर आप देखिए 2021 में तमिलनाडु विधानसभा चुनाव में उन्होंने लगातार तीसरी बार कोलाथुर से जीत हासिल की और 7 मई को उन्होंने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। तो वर्तमान में तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ही हैं। आगे इनकी राजनीतिक यात्रा किस तरह की रहती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। उसके लिए रहता है कि आप लोग देश के नेताओं के बारे में जानते रहा करिएगा। आजकल स्मार्टफोन है आपके पास तो आप लोग वैसे भी जानकारी रखे रहते हैं। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आप इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। बहुत सारे लोग पसंद करने वाले भी होते हैं, बहुत सारे लोग आपको नापसंद भी करते हैं। 1975 में उन्हें मिसा आंतरिक सुरक्षा अधिनियम का रख रखाव के तहत जेल भेजा गया था। 2000 ये कब की बात हो रही है? राष्ट्रीय आपातकाल के समय की बात हो रही है। 2001 में स्टालिन का नाम चेन्नई फ्लाई ओवर घोटाले में उनके पिता के नाम के साथ जोड़ा गया था। आईपीसी की धारा 500 के तहत अंतर्गत केस भी दर्ज हुआ था इन पर। तो ये कुछ इनसे जुड़े हुए विवाद थे। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये कहानी हो गई किसकी, एम के स्टालिन की। शॉर्ट बायोग्राफी भी आप लोग कह सकते हैं। किसी और के बारे में दिलचस्पी है आपकी जानने की तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।